हेलो फ्रेंड्स, मैं संध्या स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल Sandhya Silai design पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग दो इंच sleeves की कटिंग सीखने वाले हैं पेपर में। जैसे कि बहुत छोटी sleeves होती है ना, तो फिर beginners जो होते हैं ना, तो उनको कटिंग करने में परेशानी होती है। तो मैंने सोचा उनको पहले मैं पेपर में कटिंग करना बता दूँ, उसके बाद फिर हम लोग कपड़े में भी सीखेंगे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग दो इंच की sleeves पेपर में कट करना जानने वाले हैं। तो देखो इस तरह से ये मैंने जो पेपर लिया है, एक पेपर लिया है, यानी कि जो इसमें हमारा पूरा बड़ा पेपर होता है ना, तो छोटा सा पेपर मैंने निकाला है, क्योंकि सिर्फ दो इंच की sleeves यहाँ से हम निकालेंगे। तो इसको मैंने इस तरह से फोल्ड कर दिया है, ठीक है। अब ऐसे फोल्ड करने के बाद इसको फिर से एक बार ऐसे फोल्ड कर लेना है। तो ये हमारा कितना फोर फोल्ड में हो गया। अब यहाँ से हमारी दो sleeves निकल के आएगी। सेम ऐसे ही आप कपड़े को भी फोल्ड कर सकते हो। तो ये जो हमारा बंद साइड है, यहाँ से हम अपनी लेंथ लेंगे। तो देखो दो इंच की हमको sleeves रखनी है। अगर हम अस्तर वाले ब्लाउज के लिए कट कर रहे हैं दो इंच की sleeves, तो फिर उसमें सिर्फ हाफ इंच प्लस करके कट कर लेंगे। लेंथ उसमें सिर्फ हाफ इंच प्लस करेंगे। अगर हम सिंपल ब्लाउज के लिए कट कर रहे हैं, जैसे कि बिना अस्तर वाला ब्लाउज है, तो फिर वहाँ पे हम डेढ़ इंच प्लस करके लेंगे। तो यहाँ पे फिर हम साढ़े तीन इंच इसकी लेंथ लेंगे इस तरह से, ठीक है। तो आप कौन सी कट कर रहे हो, सिंपल वाली कट कर रहे हो तो फिर साढ़े तीन इंच लीजिएगा, अगर अस्तर वाली कट कर रहे हो तो फिर ढाई इंच लीजिएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सिंपल वाली sleeves की कटिंग कर रही हूँ सिंपल ब्लाउज की sleeves के लिए। तो ये मैं साढ़े तीन इंच पर निशान लगाऊंगी इस तरह से। ये हमने साढ़े तीन इंच पर निशान लगाया। इसके बाद अब ये जो निशान लगाया है, यहीं से इस तरह से एक लाइन खींचनी है। तो ये लाइन हम कितनी लंबी ले जाएंगे, जितना हमारा ब्लाउज, जिसका भी ब्लाउज बना रहे हैं उनकी जितनी चेस्ट है, चेस्ट का हम चौथा भाग कर लेंगे और यहाँ पे निशान लगाएंगे। मान लो आप बत्तीस इंच का ब्लाउज़ बना रहे हो, जैसे कि जिनका भी ब्लाउज़ बना रहे हो उनका उनकी चेस्ट है बत्तीस इंच, तो बत्तीस इंच का हम चौथा भाग करेंगे तो कितना आएगा, आठ इंच आएगा, यानी कि चार से हम डिवाइड कर देंगे। तो आठ इंच आया, तो आठ इंच तक हमें यहाँ पे एक लाइन खींच लेनी है। ये हमने यहाँ पे लाइन खींच लिया। अब उसी निशान से हम इधर साइड को एक लाइन खींच देंगे, यानी कि यहाँ पे एक बॉक्स बना देंगे। तो बस इतने से हमारी sleeves निकल के आएगी। ये हमारी लेंथ हो गई है। और इधर साइड से आप बॉटम निकाल सकते हो या फिर इधर साइड से, किसी भी साइड से आप आर्म होल या बॉटम निकाल सकते हो। तो मैं इधर साइड से आर्म होल निकाल रही हूँ और इधर बॉटम निकाल लेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, इधर से ऐसे निशान लगाएंगे जो हमने आठ इंच पर पूरा लेंथ तो ले ही लिया है। अब इसके बाद हमको इसमें गहराई कितनी देनी है, सिर्फ एक इंच की देनी है, क्योंकि दो इंच की तो हमारी sleeves ही है। तो एक इंच पर ये हमने निशान लगाया। अब यही निशान से ऊपर तक एक लाइन खींच देंगे।
तो इस तरह से ये हमने यहाँ पे एक लाइन खींच दिया है। अब हम अपने स्लीव्स में शेप देंगे तो इस आकार का शेप देंगे। तो इस तरह से यहाँ पे हमको इस आकार का शेप दे देना है। ये देखो ऐसे हमारा इस अंदर की साइड इधर नीचे की तरफ अंदर की तरफ होना चाहिए और बाहर की तरफ ऊपर की तरफ बाहर की साइड, ठीक है। इस तरह से ये हमने यहाँ पे शेप दिया। अब आगे की साइड से हमें बॉटम का निशान लगाना है, तो जितना भी आपके आस्तीन का नाप है उसका दूसरा भाग करके यहाँ पे निशान लगा लीजिए। और यहाँ पे हम डेढ़ इंच मार्जिन ले लेंगे और ये मार्जिन वाले से बिल्कुल कोने तक एक लाइन खींच देंगे और ये फिटिंग वाली ऐसे एक इंच यहाँ इधर साइड छोड़ेंगे और लाइन खींच देंगे। अब हम क्या करेंगे, इसको ऐसे ही कट कर लेंगे और इधर से अलग भी कर लेंगे क्योंकि ये हमारा जॉइंट होगा कपड़ा। तो बस अब हम इसको कट कर लेते हैं। तो देखो फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमने अपनी sleeves की कटिंग कंप्लीट कर ली है। अब हम क्या करेंगे, इनको ओपन करेंगे। इस तरह से ये हमारी दो इंच की स्लीव्स तैयार हो जाएगी। देखो ऐसे हम ओपन किया। ओपन करने के बाद अब हम क्या करेंगे, एक साइड से हमको हाफ इंच डाउन करना होगा। तो यहाँ पे बिल्कुल सेंटर पर हाफ इंच लगाना है निशान। एक साइड से आप इधर से कर सकते हो या इधर से कर सकते हो। तो जैसे हमारा कपड़ा होगा तो दोनों का सीधा साइड हमारा अंदर की तरफ रहेगा और उल्टा साइड बाहर की तरफ। इस तरह से अपनी दोनों स्लीव्स को बराबर से मिला के रखना है एक दूसरे के ऊपर। और एक साइड से हमने जैसे बिल्कुल सेंटर पर हाफ इंच पर निशान लगाया है और यहाँ पर ऐसे गोलाई कर लेनी है इस तरह से, और बस यहाँ पे ऐसे ही कटिंग कर देनी है। तो देखो फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमने यहाँ पे कटिंग कर ली है अपनी स्लीव्स की। तो अब हम क्या करेंगे, देखो इसको एक बार आपको नाप के दिखा देती हूँ ये कितनी स्लीव्स है। देखो ये इधर साइड हमारी जब हाफ इंच आर्मोल में जुड़ेगा जाके तो लगेगा कपड़ा, और फिर इधर से आगे से हमारा फोल्ड भी होगा कपड़ा तो इधर फोल्ड हो जाएगा। तो ये हमारी कितनी स्लीव्स बचेगी, दो इंच की। देखो मैं आपको एक बार पूरा फोल्ड करके दिखा देती हूँ। ये हमारा इतना फोल्ड होगा, फिर से दोबारा से एक बार फोल्ड होगा कटे हुए कपड़े का। इस तरह से ये हमने फोल्ड कर दिया और फोल्ड करने के बाद इधर साइड हमारा हाफ इंच जाएगा, तो बस ये हमारी दो इंच की स्लीव्स यहाँ पे बचेगी। तो इस तरह से हमें अपने दो इंच की स्लीव्स की कटिंग करनी होती है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। जहाँ पे भी नहीं समझ में आया है आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आप लोगों को कमेंट में आंसर दे दूँगी। और अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, और अभी तक हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आप लोगों को ऐसे ही छोटी-छोटी बातें सिलाई की हर एक चीज़ बताती रहती हूँ अपने इस चैनल पे। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।